ऑलराइट, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि क्रॉप टूल क्या है और इसका इस्तेमाल किस तरह किया जाता है। वेल, क्रॉप टूल बहुत से सॉफ्टवेयर्स में आपके सामने आता है। जैसे अगर आप लोग किसी भी माइक्रोसॉफ्ट इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर में जाएंगे तो आप लोगों को वहाँ पे क्रॉप टूल अवेलेबल होगा। इसके अलावा आप लोग किसी भी इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर में होंगे, इवन आप लोग अगर वर्ड माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 में काम कर रहे हैं और आप लोग किसी इमेज को सिलेक्ट करते हैं या उसे इंसर्ट करते हैं तो आप, आपके पास जो इमेज टूल बार आएगी उसमें भी आपके पास क्रॉप टूल अवेलेबल होगा। सो, मैं यहाँ पे अपने स्लाइस टूल के साथ जो टूल है उसको सिलेक्ट करूँगा एंड that's crop tool, और इसकी जो शॉर्टकट की है वो दैट्स सी। और मैं यहाँ से क्रॉप टूल से वो एरिया जो मैं इस इमेज में से चाहता हूँ कि मैं रख लूँ, मैं उसको सिलेक्ट करूँगा और जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगा बाकी जो एरिया होगा जो कि फेडेड एरिया होगा वो इस इमेज से क्रॉप हो जाएगा। सो मैं सेलेक्ट this area, और आप लोग ये जो सिलेक्शन देख रहे हैं, सिलेक्शन के बाहर जो भी एरिया है जो कि यहाँ पे ब्लैक फेडेड हो चुका है, ये ऑटोमेटिकली यहाँ से एंटर प्रेस करने पे डिलीट हो जाएगा। सो, मैं इसको दोबारा हासिल कर सकता हूँ बाय यूजिंग कंट्रोल जेड, और मैं इसको दोबारा क्रॉप भी कर सकता हूँ। वेल, यहाँ पे मैं आपको एक छोटी सी टिप दे देता चलूँ कि आप लोग जब भी सिलेक्शन करते हैं और आप लोग नहीं चाहते कि आपके पास यहाँ पे ब्लैक कलर शो हो, सो ऑप्शंस में हमारे पास है कलर्स हैं जिसको हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं and you guys can choose your favourite colour like this. और आप लोग जब भी कभी आप लोग क्रॉपिंग करेंगे तो आपके पास जो साइड कलर आएगा वो आपका फेवरेट कलर होगा। इस कलर से आप लोग पीछे इमेज को भी देख सकते हैं और आप इसकी जो ओपेसिटी है इसको फुल कर देंगे तो आपके पास सिर्फ वो एरिया सामने शो होगा जो आप लोग चाहते हैं कि आपको क्रॉप करना है। इट डिपेंड्स ऑन यू कि आप लोग इसको देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते। इसके अलावा हमारे पास ऑप्शंस में पर्सपेक्टिव के नाम से एक चेक बॉक्स है। अगर मैं पर्सपेक्टिव्स को चेक करता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ तो आपके सामने कोई भी चेंज नज़र नहीं आएगा। सो मैं से कंट्रोल सी, और मैं यहाँ पे एक इमेज ओपन करूँगा। ऑलराइट, मेरे पास यहाँ पे एक इमेज ओपन है विच इज़ ए मॉनिटर, और मैं चाहता हूँ कि मैं इस मॉनिटर के जो अंदर हिस्सा है मैं इसको क्रॉप करूँ यूजिंग माई क्रॉप टूल, क्योंकि हम लोग इसका, इसकी जो क्रॉपिंग है उसको सिलेक्शन टूल से भी कर सकते हैं। हम लोग इसको सिलेक्ट कर सकते हैं और इसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। सो, उसके लिए हम लोग पॉलीगॉन लेजर टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। So I can just click and I can make a nice selection, और मैं इस एरिया को यहाँ से क्रॉप कर सकता हूँ। So I can say copy and paste.
यूजिंग your move tool आप इसको यहाँ से क्रॉप कर सकते हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ कि जब मैं इसको क्रॉप करूँ तो मेरे सामने ये जो अंदर की तस्वीर है ये बिल्कुल सीधी मेरे सामने शो हो। सो उसके लिए मैं अपना क्रॉप टूल सेलेक्ट करूँगा और मैं यहाँ पे इसके इर्द गिर्द सिलेक्शन लूँगा और हमारा यहाँ पे जो ये क्रॉपिंग बॉर्डर है मैं इसको मूव नहीं कर सकता किसी भी तरीके से। तो मैं यहाँ से पर्सपेक्टिव को चेक करूँगा एंड आप देखेंगे कि मैं अपने क्रॉप टूल का जो बॉर्डर है, जो मैंने क्रॉपिंग एरिया लिया है, इसका जो बॉर्डर है मैं इसको एडजस्ट कर सकता हूँ जैसा भी मैं इसको चाहता हूँ। और जैसे ही मैं इसको क्रॉप की कमांड दूंगा, मैं जैसे ही एंटर प्रेस करूँगा तो ये जो इमेज है ये हमारे सामने बिल्कुल सीधी शो होगी। अगर आप लोग किसी भी इमेज को क्रॉप कर रहे हैं जिसमें वो इमेज थोड़ा सा तिरछा है तो आप उसको सीधा कर सकते हैं यूजिंग your crop tool और उसमें से जो पर्सपेक्टिव का चेक बॉक्स है उसको चेक कीजिए and you guys can do this. This is how you can use professionally your crop tool. और आप लोग वो काम जो कि आप लोग काफ़ी देर में करते हैं यूजिंग your selection tool, और आप उसकी सिलेक्शन लेते हैं और बाद में उसको सीधा करते हैं, सो उसके जो पिक्सल्स हैं वो काफ़ी ख़राब हो जाते हैं। लेकिन अगर आप लोग ये जिम्मेदारी क्रॉप टूल को दे देंगे so it's gonna be better result and you will really enjoy this crop tool.